Hello everyone, my name is Akansha Vishnoi and welcome to my YouTube channel Study with Akansha. Hope you all are well. So guys, आज का हमारा टॉपिक है practice exercise of future indefinite tense. And जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मैं सारे टेंसेज आपको पढ़ा चुकी हूँ। यहाँ पर अब हम प्रैक्टिस एक्सरसाइज के थ्रू सारे सारे टेंसेज की प्रैक्टिस करेंगे। So if you like my video then please like, share, subscribe and press the bell icon, ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सही समय पर मिलती रहे। एंड future indefinite की भी मैं एक सेपरेट वीडियो बना चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, जो कि है हमारा future indefinite tense. सबसे पहले देखते हैं future indefinite tense क्या होता है। फ्यूचर यानी कि भविष्य काल, जहाँ पर हमें पता चलता है कि भविष्य में हमारा कुछ काम होगा, तो उसे हम कहते हैं फ्यूचर। future indefinite की यही पहचान है कि इसमें कार्य भविष्य में होता है, कोई भी काम फ्यूचर में होता है। और इसके वाक्यों के लास्ट में आता है गा, गे, गी। अब हम देखते हैं रूल्स कि इसके क्या रूल्स होते हैं। आई वी के साथ यूज होता है शेल का एंड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये आपको ध्यान रखना है। आई वी के साथ शेल एंड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। उसी तरीके से he, she, it, they, you and plural form. Plural के साथ हम लगाएंगे will and verb की फर्स्ट फॉर्म। आई वी के साथ शेल एंड वर्ब की first form and he, she, it, they, you and will के साथ प्लूरल फॉर्म के साथ will and verb की फर्स्ट फॉर्म। आने वाले कल के लिए यूज होगा टुमारो। Past Indefinite की जो हमने प्रैक्टिस एक्सरसाइज की थी उसमें बीता हुआ कल था, तो बीते हुए कल के लिए क्या होता है यस्टरडे, एंड आने वाले कल के लिए यूज होता है टुमारो। चलिए एक बार वर्ब पैटर्न देख लेते हैं। सबसे पहले आता है हमारा सब्जेक्ट प्लस will या शेल, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट जो भी हो हमारा, subject plus will shall plus main verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। चलिए गाइस अब हम एग्जाम्पल के थ्रू प्रैक्टिस करते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए, मैं कल तुम्हारे साथ मेरठ जाऊंगा। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट एग्जाम्पल में लास्ट में क्या है हमारा गा। तो फ्यूचर के हर से, हर सेंटेंसेस में इसी तरह लास्ट में गा, गी, गे इस टाइप के वर्ड्स आते हैं। तो इसकी इंग्लिश देखिए बनाते हैं।
I shall go to Meerut with you tomorrow. सबसे पहले हमारा क्या आ गया? सब्जेक्ट, जो कि है आई। आई के साथ यूज होता है हमारा शेल। अभी रूल्स में मैंने आपको बताया था आई के साथ क्या यूज होगा, शेल। मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या हो गई, जाने की इंग्लिश हमारी go. Go to Meerut with you, तुम्हारे साथ, कब, आने वाले कल के लिए हम क्या यूज करेंगे, tomorrow. I shall go to Meerut with you tomorrow. तो इस तरीके से आप प्रैक्टिस करेंगे सेंटेंस बना बना के तो अच्छी तरीके से बना सकेंगे। चलिए देखते हैं अब हमारा सेकंड एग्जाम्पल। इसमें भी देखिए लास्ट में हमारा क्या आया है, गे, तुम कल बाजार जाओगे। तो देखते हैं इसकी इंग्लिश। सबसे पहले यू, जो कि है हमारा subject, you will go to market tomorrow. You, you के साथ हमारा सब्जेक्ट क्या लग जाएगा, हेल्पिंग वर्ब क्या लग जाएगी, will. You will go to market tomorrow. इस तरीके से हमारा बनेगा सेंटेंस। थर्ड देखिए, वह कल इस पुस्तक को पढ़ेगा। इसमें लास्ट में क्या आया हमारा, गा, जो कि इसकी पहचान है। ही, ही के साथ यूज हुई हमारी helping verb will. He will, पढ़ने की इंग्लिश क्या हो गई, read. He will read this book, इस पुस्तक को he will read this book tomorrow. आने वाले कल के लिए यहाँ पे हम टुमारो का ही यूज करेंगे। चलिए गाइस, अब हम बनाते हैं अपने निगेटिव सेंटेंसेस, जहाँ पे कि हमारा नॉट का यूज होता है। सबसे पहले देखते हैं इसकी verb pattern. Subject plus will या shall according to subject plus not, क्योंकि ये निगेटिव के वाक्य होते हैं यहाँ पे। नॉट प्लस मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज प्लस ऑब्जेक्ट। ये हो गई हमारी वर्ब पैटर्न। इसी सीक्वेंस में हमारे सेंटेंसेस बनेंगे निगेटिव के। चलिए फर्स्ट देखते हैं अपना सेंटेंस। राम दो घंटे के बाद बाजार से वापस नहीं आएगा। तो यहाँ पे हमारा क्या आ गया, नहीं। चलिए बनाते हैं English. Ram will not return from the market after two hour. सबसे पहले क्या आ गया हमारा सब्जेक्ट, जो कि है राम। आफ्टर that हमारी हेल्पिंग वर्ब। यहाँ पे देखिए सिंगुलर फॉर्म है, सिंगुलर हो या प्लूरल हो उसके साथ हमारा विल का ही यूज होगा। राम विल नॉट, नकारात्मक वाक्य है, निगेटिव है, तो उसके साथ हमारा यूज होगा नॉट का। राम विल नॉट रिटर्न यानी कि लौटना, return from the market, कहाँ से? बाजार से। आफ्टर टू आवर्स यानी कि दो घंटे के बाद। Ram will not return from the market after two hours. Ram दो घंटे के बाद बाजार से वापस नहीं आएगा। इस तरीके से हमारा निगेटिव का सेंटेंस बनेगा। सिंपल है, अफर्मेटिव की तरह ही बनता है, बस निगेटिव है, नॉट का यूज होता है इसमें, तो नॉट हम लगा देते हैं। उसी तरीके से सेकंड सेंटेंस देखिए, वे इस वर्ष तुम्हारी सहायता नहीं करेंगे। यहाँ पे भी हमारा क्या आ गया? नहीं। वे की इंग्लिश क्या हो गई हमारी? दे। दे के साथ क्या यूज होता है? Will. They will not, negative है तो क्या आ जाएगा? नॉट। हमेशा हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट का यूज होता है। यहाँ पे भी मैंने दिखा रखा है आपको। दे विल नॉट हेल्प, सहायता की इंग्लिश मेन वर्ब की first form. They will not help you this year, इस वर्ष। इस तरीके से सेंटेंस बनेगा। थर्ड देखिए, हम तुम्हारे साथ प्रदर्शनी नहीं देखेंगे। प्रदर्शनी की इंग्लिश होती है हमारी एग्जीबिशन। तो सबसे पहले क्या आएगा? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट जो कि है हमारा वी। वी के साथ हेल्पिंग वर्ब क्या आती है? शेल। आई और वी के साथ shall. We shall not visit the exhibition with you, तुम्हारे साथ। तो इस तरीके से हमारे निगेटिव के सारे सेंटेंस बनेंगे। सो गाइस, अब आते हैं हमारे इंटेरोगेटिव सेंटेंस यानी कि प्रश्नवाचक वाक्य, जहां पर हमसे कुछ पूछा जाता है। स्टार्टिंग में कुछ पूछा जाता है या बीच में क्या, क्यों, कब, कैसे, इस टाइप के वर्ड्स आते हैं, तो वहाँ वो होता है हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस। सबसे पहले देख लेते हैं इसके verb pattern. Yes and no type में सबसे पहले आती है हेल्पिंग वर्ब हमारी विल या shall, plus subject, plus not, plus main verb की first form, plus object, plus question mark. ये आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन मार्क जरूर आएगा इसमें। और दूसरी जो हमारी वर्ब पैटर्न दूसरे टाइप की है वो है हमारी W S type. W S type means जहां पर बीच में व्हेन, वाई, वेयर इस टाइप के क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो, तुम आज क्या खाओगे, ये एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको बता रही हूँ। तो बीच में हमारा क्या आया है? क्या। तो क्या की इंग्लिश सबसे पहले आ जाएगी व्हाट, इसलिए इसे हम कहते हैं डब्ल्यू एच टाइप। सबसे पहले question word plus will shall plus subject plus अगर नॉट है, निगेटिव है तो not plus not plus main verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क। इस तरीके से हमारी वर्ब पैटर्न होगी। चलिए अब सेंटेंस देखते हैं अपना।
तुम आज क्या खाओगे? What will you eat today. सबसे पहले इंग्लिश आ गई हमारी क्या की, क्या की इंग्लिश हो गई व्हाट। व्हाट के बाद हमारी helping verb will, after that हमारा सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है हमारा यहाँ पे you. What will you eat today, तुम आज क्या खाओगे, और लास्ट में हमारा क्वेश्चन मार्क। उसी तरीके से हमें इस साल अंग्रेजी कौन पढ़ाएगा, तो इसमें हमारा बीच में क्या आया है कौन, तो कौन की इंग्लिश हमारी सबसे पहले आ जाएगी जो कि है हु। आफ्टर दैट हमारा helping verb, helping verb who, यहाँ पे हमारी क्या लगेगी will. Who will teach us English this year, and last में हमारा क्वेश्चन मार्क। तो इस तरीके से हमारे इंट्रोगेटिव के सेंटेंस बनेंगे। गाइस अभी हमने पढ़े थे डब्ल्यू एच फैमिली के एग्जाम्पल्स और अब आते हैं हमारे yes no types. Yes no types की वर्ब पैटर्न हम देख चुके हैं, चलिए एक बार फिर देख लेते हैं। स्टार्टिंग में हमारा will shall plus subject plus not plus main verb की first form plus object plus question mark. चलिए देखते हैं अपना फर्स्ट सेंटेंस, क्या तुम मोहन की सहायता नहीं करोगे। तो स्टार्टिंग में हमारा क्या आया है, तो वहां पे क्या की इंग्लिश नहीं लगेगी बल्कि हमारा हेल्पिंग वर्ब स्टार्टिंग में आ जाएगी। क्या तुम मोहन की सहायता नहीं करोगे, तो इंग्लिश हमारी देखो इसे कैसे बनेगी। सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब विल, क्योंकि यू के साथ हमारी हेल्पिंग वर्ब क्या लगती है will. Will you not, negative है तो नॉट का यूज होगा आफ्टर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद। Will you not help Mohan, और लास्ट में हमारा क्वेश्चन मार्क, ये आपको ध्यान रखना है। उसी तरीके से सेकंड सेंटेंस, क्या तुम अपनी माता जी को एक पत्र लिखोगे। तो स्टार्टिंग में इसमें भी हमारा सिंगुलर फॉर्म है, तो क्या आ जाएगा विल। विल यू राइट, लिखने की इंग्लिश हो गई write. Will you write a letter to your mother, अपनी माता जी को, टुडे यानी कि आज। Will you write a letter to your mother today, और लास्ट में हमारा क्या आ गया क्वेश्चन मार्क। तो इस तरीके से हम हमने बनाए अपने affirmative, negative and interrogative sentences. Hope guys आप लोगों को समझ में आया होगा। एंड कहीं कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, वहीं पे मैं आपको रिप्लाई दे दूंगी। And if you like my video then please like, share and subscribe and press the bell icon, ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सही समय पर मिलती रहे। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you so much.